स्री गनेशाय नमहां, वेद पुरुषाय नमहां, वासुदेवाय नमहां, सति दानंद रूपाय विशुद पत्यादेत वे, तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमहां हुए महाबारत जन्दर, स्री वेद वियास जी की आगनाशी वेशुद पायन जी का कथा प्रालम करना सिन्याक जी ने कहा, ए सुतनंदर महाबारत की कथा बड़ी ही पवित्र है इसमें पांडुओ का यस गाथा कया है स्वर्प सत्र के अंत में जन्मजी की प्रात्ना से भगवान स्री कृष्णा द्रेति मानने वेश्पाय नंजी को या आगना दी थी कि तुम वह कथा इने सुनाओ, अब में वह कथा सुनना चाहता हूँ वह कथा भगवान व्यास के मन सागर से उत्पन होने के कारण सर्वरत्नमई है आप वह सुनाई है उग्रास्रवाज ने कहा, सिन्याकजी भगवान व्यजव्यास के द्वारा निर्मित महाभारत आख्यान में आपको प्राणम से ही सुनाऊंगा उसका वरणन करने में मुझे भी बड़ा अनंद होता है जब भगवान स्रीकृष्ण देतिमान को यह बात मालूम हुई कि जन्मई जई सर्प यग्नमे दिक्सित हो गए है तब वे वह आए भगवान व्यास का जन्म शक्तिपुत्र प्राशर के द्वारा सत्यवति के गर्वशी यमुना की रेति में हुआ था वे ही पांडवों के पिता थे वे जन्मे ते ही स्वेचा के बड़े हो गए और सांगोपांग वेदत था इत्यासो का गणान प्राप्त कर लिया उन्ने जो गणान प्राप्त हुआ था उससे कोई तपस्या वेदाध्यन व्रत उपवास स्वगविक सक्ति ओर विचर से नहीं प्राप्त कर सकता उन्ने ही एक वेदो का चार भागों में भीबक्त कर दिया वेभगभान, ब्रह्मोर्शी, त्रिकाल दक्षी, सत्यवरत, परम पवित्र, एवं सोगुन, निर्गुन, स्वरूप के तत्वख थे उन्ने के गुरुपा प्रसाचे पांडु, जुरुत राष्ट, और विदुर का जन्मा हुआ था उन्नोंने अपने सिस्यों के साथ जन्मेजी के यगन मंदप में प्रवश किया उन्ने देखते ही राजर्शी जन्मेजी जटपट सदस्यों के साथ उटकर खड़े हो गई और सिस्टाचार पुरुवक यगन मंदप में ले आये उन्ने सुवर्ण स्यासन पर बेठा कर विदी पुरुवक पुजा कि अपने वलिष प्रवत्य को पाधिय आच्मन अरगिय और गवे देखर जन्मेजी को बड़ी प्रसंता हुई दोनों और से कुस्वल मंगल के सम्मद में प्रश्णोतर हुए सभी सभासदों ने भगवान वियास की पुजा कि और उन्नों ने यत्था योग्या सब का सत्कार किया तदन्त और जन्मेजी ने सभासदों के साथ हाथ जोड़कर वियास जी के यह प्रश्ण किया पगवन आपने कवरों और पांड़ों को अपनी आखों से देखा था में आता हूँ कि आपके मुँशे उनका तरित्रा सुनू वे तो बड़े धर्मात्मा थे फिर उन लोगों में अनबनाव का क्या कारण हुआ उस गोर संग्राम के वने की नोबत कैसे आ गई उसके कारण तो प्राणियों का बड़ा ही विगनस हुआ है अवस्य ही देव वंस उनका मन यूद की और जुक गया होगा आप रुपा करके मुझे उसका पुरा विवरां सुनाए जनुमाई जी की ये बात सुनकर अगवान वेदियस ने पासी बेठे हुए अपने सिस्य विष्यपान से कहा विष्यपान कौरव और पांडव में जीस प्रकार फुट पड़ी थी वह सब तुम मुझे सुन चुके हो अब वही बात तुम जनुमाई जी को सुना दो अपने पुजिय गुरु देव की आगना सुनकर परिशभा में विष्यपान जी ने कहा कहना प्रारम किया विष्यपान जी ने कहा में संकलप, विचार और शमाजी के दवारा गुरु देव को नमस्कार करता हू तथा सबी ब्रामों और विध्वानों का सनमान करके परम जनानी भगवान वियास का मत सुनाता हू भगवान वियास के दवारा निर्वित यग्न इतियास बड़ा ही पवित्र ओर विश्त्रूत है। इसकी प्रसंता की है। इस इतियास करंथ में और्थ और काम की प्राप्ति के धर्मन उकूल उपाई बताये गए है। तथा इससे मोक्षतत्वों को पहचान्य वाली बुधी भी प्राप्त हो जाती है। इसके श्रवन कितन से मनुष्य सारे पापों से ठुट जाता है। इस इतियास का नाम जय है। संसार पर परम विजय अर्थात कल्यान प्राप्त करने के लिए इचुक को इसका श्रवन करना चाहिए। ये धर्म शास्त्र, अर्थ शास्त्र और मुक्ष शास्त्र सब कुछ है जो इसका श्रवन वर्नान करते हैं। उनके पुत्र शेवक और शेवक सो भी भक्त हो जाते हैं। जो इसका श्रवन करते हैं। उनके वाचिक, मान्चिक और सारीरिक पापनश्ट हो जाते हैं। इसमें भरत वंसियों के महान जन्म का कृत्तन है। इसलिए इसको महाबारत करते हैं। जो इस नाम का व्यक्तिविक्त अर्थ जानता है वह सारे पापों से छुट जाता है अगवान त्रीकृष्ण दृतमान प्रती दिन प्रात काल उटकर स्नान संधिया आधिसे निवरुत हो शक्ति रचना करते थे इस प्रकार तीन वर्ष में यह पुरा हुआ था इसलिए ब्रामन को भी नियम में स्थीत होकर इस कथा का स्रवन वर्णन करना चाहिए जैसे समुद्र और सुमेरू रत्नों के खान है वेसे ही यह ग्रंथ कथा ओका मुल उदगम है इसके दान से सारे पूर्थवी के दान का फल मिलता है धर्म अर्थ काम और मुक्ष के सम्मद्र में जो बात इस ग्रंथ में है वही सरवत्र है जो इसमें नहीं है वह और कहीं नहीं है इसलिए आप लोगिया कथा पूरी पूरी सुने बुभार अरण के लिए देवत्ताओं के अवत्तार ग्रहन के निर्ने वेश्य पांजी कहते है जन्मजाई जन्मद्र नंदन परशुरामने इस 21 बार प्रुत्वी के छत्रियों का स्वार किया झाल